नमस्कार, Trend Freak में आपका स्वागत है।
बॉलीवुड अभिनेत्री Rimi Sen ने गोरेगांव के एक व्यवसायी के खिलाफ कथित तौर पर चार दशमलव एक चार करोड़ रुपए की धोखाधड़ी करने के लिए पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। इस मामले में आरोपी व्यवसायी ने अभिनेत्री को 28 से 30 फीसदी रिटर्न का झांसा देकर एक बिजनेस वेंचर के जरिए उसके फिल्म प्रोडक्शन हाउस के चार दशमलव एक चार करोड़ रुपए का निवेश करवाया। निवेश के बाद आरोपी ने अभिनेत्री Rimi Sen को ना ही निवेश की गई मूल राशि लौटाई और ना ही बिजनेस से हुआ फायदे की राशि लौटाई, जैसे कि उनसे निवेश के समय वादा किया गया था। Rimi Sen ने आरोप लगाया है कि अब आरोपी ने उनके साथ सभी तरह से बातचीत भी बंद कर दी है। इस मामले में 40 साल की इस अभिनेत्री के साथ 2019 में धोखाधड़ी शुरू हुई, जब वो अंधेरी के एक जिम में आरोपी रौनक जतिन व्यास से पहली बार मिली। इस दौरान आरोपी ने अभिनेत्री को अपने family business firm Flamingo Beverages के जरिए निवेश करने का ऑफर दिया। वहीं इस मामले में एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि दोस्ती बढ़ाने के बाद आरोपी ने अभिनेत्री से नए बिजनेस वेंचर में निवेश करने पर 28 से 30 फीसदी रिटर्न का ऑफर दिया, जिसके बाद अभिनेत्री ने अपने बिजनेस पार्टनर से चर्चा करने के बाद आरोपी व्यास के बिजनेस वेंचर में निवेश के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। अधिकारी ने कहा कि उस समय आरोपी ने अभिनेत्री को सिक्योरिटी के रूप में तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए का चेक दिया था। फरवरी से जुलाई 2019 के बीच अभिनेत्री Rimi Sen ने व्यास के फार्म को कुल एक करोड़ रुपए की धनराशि ट्रांसफर की, जहां पैसे मिलने के बाद आरोपी व्यास ने अभिनेत्री को उसके भविष्य निवेश पर 40 फीसदी रिटर्न देने का वादा किया। इसके बाद अभिनेत्री ने अक्टूबर 2019 से नवंबर 2020 के बीच तीन दशमलव एक चार करोड़ रुपए और ट्रांसफर किए। वादा किए गए तय समय के मुताबिक जब अभिनेत्री को रिटर्न नहीं मिला तो उन्होंने आरोपी व्यास से इस संबंध में पूछताछ की। हालांकि अभिनेत्री के पूछने पर आरोपी हमेशा टाल मटोल करता था। मार्च 2020 में अभिनेत्री ने आरोपी व्यास को नियमों को सख्ती से पालन करने को कहा, जिसके बाद आरोपी ने उनके फर्म के बैंक खाते में तीन लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए। बाद में उसने किसी भी प्रकार का भुगतान नहीं किया। आरोपी के रवैये से निराश होकर अभिनेत्री ने आखिरकार तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ का चेक जमा कर दिया। निवेश से पहले सिक्योरिटी के रूप में तीन दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए का चेक आरोपी की तरफ से अभिनेत्री को दिया गया था, लेकिन पता चला कि बैंक खाता बंद था। जिसके बाद Rimi Sen को पता चला कि व्यास ने कभी कोई बिजनेस वेंचर शुरू ही नहीं किया, जिसके बाद उन्होंने पूरी घटना की सूचना पुलिस को दी। वहीं एक अखबार के मुताबिक अभिनेत्री Rimi Sen की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए खार पुलिस ने मंगलवार को एक प्राथमिकी दर्ज की, जिसमें व्यास पर धोखाधड़ी और आपराधिक विश्वासघात का मामला दर्ज किया गया, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी व्यास से संपर्क स्थापित करने की कोशिश की। उसके दोनों मोबाइल नंबर भी बंद है। पुलिस इस मामले में आगे की जांच के लिए आरोपी की तलाश कर रही है।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको हमारे आने वाले और वीडियोस की भी अपडेट मिलती रहेगी। धन्यवाद।